एक बार मेरी बताई ये मसाला पूरी बना कर देखिएगा आप और आपकी फैमिली में प्लेन पूरी की जगह हर बार बस यही क्रिस्पी पूरी खाना पसंद करेंगे इसके लिए मैंने सबसे पहले लिया है गेहूं का आठा एक कटोरी उसमें आदा कटोरी डाल रही हूं बेशन एक चोथाई कटोरी डालें सूजी इससे पूरी एकदम एक्स्ट्रा क्रिस्पी बनेगी अब उपर से जाएगे चीली फ्लेक्स साथ ही साथ आप ब्रीन चीली भी डाल सकते हैं पर बच्चों के लिए कम तीखा ही रखें स्वाद अनुसार अब जाएगा नमक आदा चमच अजबाएं यह डाइजेशन में फायदे मन्द है आदा चमच डाल रही हूं धनिया पाउडर क्रेश करके डालें कसूरी मेथी फ्लेवर और खुश्पू बढ़ाने के लिए और उपर से डालें ओईल के दो चमच यह स्ट सब्दी में आप दही जादा भी ले सकते हैं यह स्टप आटा सोफ्ट करने के लिए होता है अब स्टफिंग के लिए आटे में कद्दू कसकर रही हूं वैल्ड आलू आप गोभी अर्भी या कोई और सब्ची भी ले सकते हैं अब थोड़ा थोड़ा गुर्भूना पानी और आटे को अच्छे से गुंदे आलू में भी अपने मौश्यर होता है इसलिए कम से कम पाने से आटे को गुंदे इस आटे को हम रोटी के आटे से थोड़ा सक्त रखेंगे लास्ट में दो चर गुंदे और या घी की लगा ले आटे को नरम रखने के लिए और इसे 10-15 मि पर अच्छे से गरम होने दें जब गरम तेल और लियर दिखने लगे तो ऊपर से आटे की छोटी सी बॉल बना कर तेल में डाले जिसका मतलब है आपका ओल रेडि हो गया है पूरी बनाने के लिए लगबख 10 मिनिट हो चुके हैं अब मैं आटे की छोट छोटी लोई बना रही हो आप चकले पर थोड़ा सा ओई लगा ले और आप इसकी पूरी बेले आप इसमें थोड़ा आटा लगा कर भी पूरी को बेल सकते हैं पूरी की साइज अपनी पसंद से छोटी है बड़ी बना सकते हैं और हां जितनी पूरी पतली होगी उतना तेल कम पिएगी इसे एक बार तेल में डालकर पल्टे से दबा दे यह सीक्रेट है मटूरे की तरफ फूली फूली पूरी बनाने का या इसको मीडियम लोग ही रखे अब सर्थ करें गर्म गरम पूरी अचार दही या किसी भी सब्ची के साथ बहुत ही स्वादिश है और बनने में असानी से बन जा पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें